नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए मैं महत्वपूर्ण वीडियो लेके आ गया हूं। जितने भी विद्यार्थी है सेकंड ग्रेड वाले, उनके लिए महत्वपूर्ण वीडियो आपका हूबहू पेपर ऐसा कैसा ही आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। मित्रों, आपका 21 तारीख को एग्जाम है, 22 को है और 24 को। जिनका भी जीके का एग्जाम है उन सभी विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण वीडियो लेके आया हूं। तो आप वीडियो को अंत तक देखना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना अपने जितने भी दोस्त हो सके वहां तक, क्योंकि सेकंड ग्रेड की यदि तैयारी में चार चांद लगाने हैं तो जो प्रश्न मैं करवा रहा हूँ ये ध्यान से करना और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे कैसे आपको प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलेंगे। चलिए अब शुरू करता हूं पहले प्रश्न से। आप ध्यान से देखना, थोड़ी वीडियो बड़ी हो सकती है पर ध्यान से देखना, एक एक टॉपिक अच्छे से समझाऊंगा आप लोगों को। वाद्य यंत्र जो कच्ची गोड़ी नृत्य में बजाया जाता है, जो कच्ची गोड़ी जो नृत्य होता है उसमें कौन सा वाद्य यंत्र बजाया जाता है, तो वो बजाया जाता है जांच वाद्य यंत्र। अब आपको बता देता हूँ जांच वाद्य यंत्र किस प्रकार का वाद्य यंत्र है, गन वाद्य यंत्र है। किस प्रकार का? गन वाद्य यंत्र है। शेखावाटी में कच्ची गोड़ी नृत्य के अवसर पर किया जाता है। किस पर किया जाता है दोस्तों, कहाँ पर किया जाता है? शेखावाटी में किया जाता है कच्ची गोड़ी नृत्य। पूछा जा सकता है कच्ची गोड़ी नृत्य कहाँ का है, तो शेखावाटी का है। मंजीरे की बड़ी अनुकृति है, ये बड़े ढोल व ताशे के साथ भी बजाया जाता है। साथ ही में यहाँ पर एक ऑप्शन है अलगोजा। अलगोजा के बारे में बताता हूँ, ये एक सुशील वाद्य यंत्र है जो कि मीणा आदिवासी में जो है इसका प्रचलन है। अलवर, कोटा और अजमेर के जो गुजर है और मेव, धाकड़ और कालबेलिया के द्वारा भी ये प्रयुक्त किया जाता है। कौन सा? अलगोजा। तो ये आप लोग याद रखना, इंपॉर्टेंट जगह है। उसके अलावा दोस्तों अलगोजा में चार छेदों वाली दो बांसुरियां होती है, दो अलगोजे मुंह में रखकर एक साथ बजाया जाता है। उसके अलावा यहाँ एक ऑप्शन है सुरनाई। तो सुरनाई की बात करें तो ये सुशीर वाद्य यंत्र है। सुरनाई किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? ये भी एक सुशीर वाद्य यंत्र है जो कि डोली, लंगा, मांगणियार जाति के जो विवाह और मांगलिक अवसर होते हैं तथा इसे जोगी, नगाड़ची भी बजाते हैं। तो ये भी आप याद रखना। सहनाई का दूसरा रूप है। आपसे पूछा जाए कि सहनाई का दूसरा रूप कौन सा है, तो सुरनाई है। ठीक है, इसके सुरनाई के प्रसिद्ध वादक कौन थे? भोपे थे खां माणियार। कौन थे? भोपे, पेपे, सॉरी दोस्तों, कौन थे इसके प्रसिद्ध वादक? पेपे, पेपे खां मांगणियार, पेपे खां मांगणियार थे। इसके अलावा सहनाई या नफीरी, सहनाई या नफीरी के जो है प्रसिद्ध मतलब सुशीर वाद्य यंत्र है। सहनाई या नफीरी क्या है? सुशीर वाद्य यंत्र है, जिस जो कि सर्वश्रेष्ठ व सुशीरी सुरीली वाद्य यंत्र है। विवाहोत्सव पर कभी-कभी लोक वाद्य यंत्रों के साथ ये बजाए जाते हैं, लोकनाट्यों के साथ। तो ये चीज़ें आप सारी याद रखना, मैंने एक ही क्वेश्चन में बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दी है। ठीक है ना। तो आप लोगों के लिए सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो आप अंत तक देखना, थोड़ा धैर्य बनाए रखो, सारे प्रश्न यहाँ से आएंगे। लोकनाट्य चार वेद किस प्रकार से संबंधित है? जो लोकनाट्य चार वेद वह किस प्रकार से संबंधित है? तो चार वेद, चार वेद जो है किस प्रकार संबंधित है? तो ये टोंक से है। किससे? टोंक से संबंधित है। टोंक में खेली जाने वाली संगीत रूपी दंगल लोकनाट्य विद्या है। वाद्य यंत्र कौन सा प्रयुक्त किया जाता है? डप वाद्य यंत्र प्रयुक्त किया जाता है। प्रारंभकर्ता कौन थे दोस्तों चार वेद लोकनाट्य के? तो ये प्रारंभकर्ता थे नवाब फैजुल्ला खां के समय अब्दुल करीम खां और खलीफा करीम खां नियंग द्वारा प्रारंभ किया गया था, याद रखना। अगला क्वेश्चन आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सा युगल नृत्य है? तो युगल नृत्य कौन सा है? तो युगल नृत्य कौन सा है बताइए, बताइए युगल नृत्य दोस्तों, सब जल्दी से बताइए सभी, मैं जल्दी जल्दी करवाऊँ क्योंकि आपका एग्जाम आ गया दोस्तों, समय नहीं है आपके पास, जल्दी जल्दी करवाऊंगा फिर, है ना। तो क्या हो जाएगा? चाकरिया नृत्य। चाकरिया नृत्य क्या है दोस्तों? युगल नृत्य है। और उसके अलावा जो चरी नृत्य है, चरी नृत्य दोस्तों महिलाओं द्वारा चरी पर रख करके तथा उसमें आग जला करके क्या किया जाता है? नृत्य किया जाता है, वो चरी नृत्य है। और इसकी प्रसिद्ध नृत्यांगना है फलकुबाई, जो कि किशनगंज की है, किशनगंज जो कि आपके कहाँ है? अजमेर में। और इसकी प्रसिद्ध नृत्यांगना का क्या है नाम? फलकुबाई है, जो कि किशनगंज की, याद रखना, गुर्जर जाति का प्रमुख नृत्य है। उसके अलावा मांदल नृत्य, मांदल नृत्य ग्रासियों का प्रमुख नृत्य होता है, जो कि महिलाओं द्वारा मांगलिक अवसर पर वर्ताकार नृत्य किया जाता है। उसके अलावा संकरिया नृत्य, संकरिया नृत्य किसका होता है? कालबेलिया का नृत्य होता है संकरिया, ये भी आप लोग याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सा जो शासक दे रखा है आगे और चित्रकला शैली दे रखी है सुमेलित नहीं है, कौन सा जो है सुमेलित नहीं है, इसका आप लोग आंसर बता सकते हैं। तो विजय सिंह देवगढ़ ये गलत है। इसके अलावा राज सिंह प्रथम जो नाथ द्वारा शैली चित्रकला शैली तो सही है ये भी। और अनूप सिंह बीकानेर सही है। सावन सिंह किशनगढ़ तो बनी ठनी इन्हीं के काल में बनी थी, सावन सिंह के काल में, तो ये भी आप लोग ना मोरदल निहाल चंद ने बनाई थी, वो आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो जितनी भी शैलियाँ वगैरह है तो थोड़ा याद रख के जाना, क्योंकि शैलियों से संबंधित आपके पेपर में क्वेश्चन आ रहा है। ये जो है मेरी बात हो गई है वहाँ ना, तो उन्होंने बोला है कि जो है हम शैली का क्वेश्चन दे रहे हैं, तो आप जरूर याद करके जाना, इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए पूरा का पूरा पेपर। अगला क्वेश्चन, यदि हम लूनी नदी के किनारे हैं, इसके उद्गम स्थल से अंत तक यात्रा करते हैं तो इसकी सहायक नदियों को किस क्रम में पाएंगे? तो आप बताइए, लूनी नदी के बारे में पूछा गया है, जो शुरुआत होती है वहां से अंत तक आपको नदियों का क्रम बताना है, जल्दी से बताइए। तो जल्दी से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले मिलेगी गुड़िया, फिर मिलेगी बागड़ी, फिर मिलेगी सूकड़ी और फिर जवाई। तो इस प्रकार आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब। तो दोस्तों आपकी इसके बारे में कुछ जानकारी बताऊंगा लूनी नदी के बारे में। लूनी नदी का जो उद्गम होता है नागपहाड़ अजमेर से होता है। समाप्ति कहाँ होती है, इसका अंत कहाँ होता है? कच्छ का रण गुजरात में इसका अंत हो जाता है। और अन्य क्या क्या नाम है लूनी नदी के? तो लवणवती, सागरमती, अंतसलीला, मरुवरदा, आदि खारी, आदि मीठी।
कौन कौन से जिले में प्रवाहित होती है, क्वेश्चन आ सकता है ये भी। तो अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर, जालोर और बाड़मेर में क्या होती है, प्रवाहित होती है। कुल कितनी लंबाई है इसकी? चार सौ पंचानवे। राजस्थान में कुल लंबाई कितनी इसकी? 330 किलोमीटर। इसे थार के मरुस्थल की मुख्य नदी माना जाता है। प्राचीन जलोढ़ मृदा बांगर का विस्तार है यहाँ पर। और इसके प्रवाह क्षेत्र को क्या बोलते हैं जालोर में? दोस्तों जो चम, आपकी लूणी नदी है इसके प्रवाह क्षेत्र को जालोर में बोला जाता है। क्या बोला जाता है? रेल या नेडा। क्या बोलते हैं? रेल या नेडा बोला जाता है। तो ये आप याद रखना। इसके किनारे एक पशु मेला लगता है, उस पशु मेले का क्या नाम है? मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा बाड़मेर में लगता है। याद रखना, सभी दोस्त के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूँ कि मल्लीनाथ जी का मेला कहाँ लगता है, तो ये लूणी नदी के किनारे पशु मेला लगता है तिलवाड़ा बाड़मेर में। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है ये। और एक और क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि लूणी नदी में दाएं ओर से मिलने वाली नदी कौन सी है? तो वो एकमात्र नदी है जिनका नाम है जोजरी। क्या नाम है उस नदी का? जोजरी। और लूणी की सहायक नदी का नाम है लीलड़ी, बांडी, जोजरी, सूकड़ी, जवाई, मथाई, खारी, सागी, पलास। तो ये सारी आप याद रखना। ये पलास नहीं है दोस्तों, है ना, सागी। <laughs> अगला क्वेश्चन, डाक में राजस्थान में किस पेड़ को जंगल की आग कहा जाता है? तो जंगल की आग किसे कहते हैं? पलास को कहते हैं, ठीक है ना। पलास को दोस्तों जंगल की आग कहा जाता है, तो आप याद रखना। ये कहाँ मिलता है सर्वाधिक? राजसमंद में। अगला क्वेश्चन है, दजिया और चिमाता राजस्थान की किस जनजाति से संबंधित है? तो दजिया, दजिया और चिमाता, तो दजिया और चिमाता दोस्तों जो है बीलों द्वारा दोस्तों काट काट करके जो क्या की जाती है, स्थानांतरित जो कृषि होती है ना, जगह बदल बदल के की जाती है, उसी के कुछ भाग होते हैं। तो तीन प्रकार की कृषि, तीन राजस्थान में तीन प्रकार की होती है दोस्तों, जो स्थानांतरित कृषि होती है वो तीन प्रकार की होती है। जैसे कि आपको बता देता हूँ, दजिया, दजिया किसे बोलते हैं? तो बीलों द्वारा मैदानी वनों को काट कर की जाने वाली जो कृषि होती है, मैदानी मैदानों को काट काट के की जाती है, उसे दजिया बोलते हैं। जबकि भील जनजाति द्वारा पहाड़ी वनों को जो जलाकर की जाती है, पहाड़ी वन जो रहते हैं उनको जला के जो कसल कृषि की जाती है उसे चिमाता कहते हैं। वालरा किसे कहते हैं? तो वालरा कहते हैं सहरिया जनजाति द्वारा की जाने वाली स्थानांतरित कृषि को कहते हैं। तो अब बताओ मुझे कि दजिया और चिमाता का मतलब क्या है? तो भीलों के द्वारा हो गया, आया कि नहीं आया समझ में आया ना? तो भीलों के द्वारा दजिया और चिमाता हो गया, भील हो गया, भीलों से संबंधित है दजिया और चिमाता। दजिया तो हो गया जो मैदानी मैदानों में जो काट काट के करते हैं, और चिमाता हो गया जो डूंगरों वगैरह में पर्वतों के आसपास करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्थलाकृति या अवस्थिति सही सुमेलित नहीं है? कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है? तो आप बताइए फटाफट। बाकर पूर्वी सिरोही में जो है वहाँ पर है, उनकी पहाड़ियों को बोलते हैं बाकर। कहाँ की पहाड़ियों को? सिरोही की को। और गिरवा बोलते हैं उदयपुर की जो पहाड़ियाँ है उनको। बोराट का पठार कुंभलगढ़ और गोगुंदा के मध्य है। बोराट का पठार कुंभलगढ़ और गोगुंदा के मध्य, इसको याद करने की ट्रिक कैसी है? भोकुंगा, इसकी ट्रिक याद करने की है बोकुंगा, तो बो से तो बोराट और किसके मध्य, कुंभलगढ़ और गागोदा के मध्य। तो ये आप लोग इस प्रकार याद कर सकते हैं। रामगढ़ की पहाड़ियाँ गलत है दोस्तों, रामगढ़ की पहाड़ियाँ कहाँ है आप भी बता सकते हैं। तो रामगढ़ की पहाड़ियाँ बूंदी और बारां के मध्य हैं, तो यहाँ पर राजसमंद में नहीं है, ठीक है ना। इसके अलावा कुछ और भी है, पहाड़ है, पठार है, वो यहाँ से क्वेश्चन आता है दोस्तों, ये मैं आपको बता देता हूँ। बाकर पूर्वी सिरोही के जो तीव्र डाल वाली जो होती है उसे बाकर कहते हैं, क्या हो, कहाँ कौन सी पहाड़ी है तो उसे बाकर है, तो मैंने आपको बता ही दिया अभी। बोराट भी आपको बता दिया। जबकि ऊपर माल, तो ये ऊपर माल का क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये वनरक्षक में भी पूछा गया है तो आपके भी जरूर आ सकता है क्वेश्चन। ऊपर माल, ऊपर माल बिजोलिया भीलवाड़ा तथा भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ के मध्य स्थित है। उसके अलावा आपसे पूछा जाए लसोड़िया का पठार, तो लसोड़िया का पठार जयसमंद जो झील है ना उसके पूर्वी भाग में स्थित है, आप लोग याद रखिएगा इसको। चलिए नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के लिए, जितने भी सेकंड ग्रेड वाले हैं सभी को मेरी तरफ से best of luck, all the best. आप अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें, साझा करें, उनको भी बताएं। दोस्तों हमने जो लैब असिस्टेंट और वनरक्षक में जो पढ़ाया था ना, सारे के सारे क्वेश्चन वहां से आए थे। आपको विश्वास नहीं है तो लास्ट वीडियो सारी जाके चेक करना और उन्हें मिलाना कि हरिओम सर ने जो पढ़ाया था वहां से आया था। इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ, आप भी जो पढ़ा रहा हूँ वही पढ़िए, ठीक है ना। और भी पढ़ते रहिए, पर जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो भी पढ़िएगा। निम्नलिखित में से कौन सा नस्ल और पशु सम्मिलित नहीं है? कौन सा पशु और नस्ल जो है सम्मिलित नहीं है? नस्ल दे रखी है आगे और पीछे पशु दे रखे, सम्मिलित नहीं है, वो बताइएगा। तो क्या हो जाएगा इसका? सोनाड़ी भेड़ की होती है, सांचौरी गाय की और मेहसाना भैंस की होती है। बकरी की गलत है दोस्तों, ये बकरी की नहीं होती खेरी, है ना। खेरी किसकी नहीं होती? बकरी की बिल्कुल भी नहीं होती, तो आप लोग याद रख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जितने भी आ, मतलब पशु वगैरह है, इनकी जो मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, आप उसको जरूर देख के जाना। और नहीं तो क्या है, मैंने एक वनरक्षक की बना रखी है, ठीक है, वो मैं आपकी जो सेकंड ग्रेड वाली प्लेलिस्ट है उसी में उसको लगा दूंगा, तो आप वो ज़रूर देख के जाना, ठीक है ना। देख के जाओगे ना, मैं आपकी अभी जो है प्लेलिस्ट बना दूंगा, तो उस प्लेलिस्ट में मैं आपको एक वीडियो दूंगा पांच क्वेश्चन पांच टॉपिक वाला वनरक्षक की, उसे इसमें जोड़ दूंगा प्लेलिस्ट में, तो उसे जरूर देख लेना। उसमें पांच टॉपिक है, आपके पांच नंबर कहीं नहीं जाने वाले, ठीक है ना। तो अभी इसको बताने का फायदा नहीं क्योंकि लंबी वीडियो हो जाएगी, तो आप उसको देख लेना सीधा शॉर्ट में। उसमें राजस्थान का एकीकरण वगैरह, उसमें सारी चीज़ें मैंने दे रखी है, आपके आभूषण वगैरह, तो वो चीज़ देख के जाना सारी, है ना, इंपॉर्टेंट है। सूची एक को सूची दो से आप क्या कीजिए, मिलाइए। आगे सूची एक में दे रखा है संत, दूसरे में दे रखा है संप्रदाय, तो इनको मिलान करना है, तो मिलान कीजिएगा। रामानुज तो विशिष्टाद्वैत हो जाएंगे, रामानुज क्या हो जाएंगे, विशिष्टाद्वैत। माधवाचार्य, माधवाचार्य क्या हो जाएंगे, द्वैत। निम्बार्काचार्य, निम्बार्काचार्य क्या हो जाएंगे, द्वैताद्वैत। वल्लभाचार्य शुद्धाद्वैत। इस प्रकार ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना, चलिए नेक्स्ट देखते हैं नीचे, तो ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ब। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड में पशु दे, मेला दे रखा है आगे में और दूसरे में दे रखा है स्थान, पशु मेला और स्थान। वीर तेजा जी का मेला कहाँ लगता है? परबतसर नागौर में, सभी को पता है परबतसर नागौर में भाद्रपद शुक्ल दशमी को लगता है। उसके अलावा शिवरात्रि का जो मेला लगता है वो भरतपुर में लगता है। चंद्रभागा का मेला झालरापाटन झालावाड़ है। मल्लीनाथ जी का मेला अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया ही था आपको कि जो लूनी नदी के किनारे लगता है और ये कैसे लगता है, सारा मामला बता दिया था मैंने। तो ऑप्शन नंबर इसका ब राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में पर्यटन विभाग की स्थापना कब हुई? तो आप बताइए राजस्थान में जो पर्यटन विभाग है उसकी स्थापना कब हुई? और राजस्थान में एक और क्वेश्चन पूछा था कि आरटीडीसी यानी कि राजस्थान परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी उसकी। तो अब इसकी बताइए फटाफट। तो ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, जो क्वेश्चन मुझे याद आता है मैं आपको बता देता हूँ और वहाँ से क्वेश्चन आता है। दोस्तों मैं कुछ क्वेश्चन आपको बताऊंगा, जब आपका पेपर होगा ना उससे एक रात पहले आपको कुछ क्वेश्चन बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी भी दूंगा कि यहाँ से क्वेश्चन आएगा और पक्का आएगा क्वेश्चन। तो आप लोग जो है लास्ट में मेरे साथ एक वीडियो देखना, उसमें बताऊंगा ना, तीन चार क्वेश्चन तो मैं आपको ऐसे बता दूंगा, आपको एग्जाम की आएंगे, ये पढ़ के जाना। तो उन्नीस सौ छप्पन हो जाएगा इसका। पर्यटन विभाग की स्थापना कब की गई? पर्यटन विभाग की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किसकी सिफारिश के आधार पर आबू एवं देलवाड़ा तहसीलों को राजस्थान में मिलाया गया? तो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब क्या होगा मित्रों? इसका जवाब हो जाएगा फजल अली। क्या हो जाएगा? फजल अली इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रियर्सन ने किस बोली को भीलों की बोली की संज्ञा दी थी? तो ग्रियर्सन ने किस बोली को भीलों की बोली की संज्ञा दी थी? तो ये इसका जवाब हो जाएगा बागड़ी। क्या होगा? बागड़ी इसका सही जवाब हो जाएगा। तो ये आप याद रखना। इसके अलावा आपसे पूछा जाता है कौन सी बोली कहाँ पर बोली जाती है, ये सारी चीज़ें तो आप याद रखना। कुछ बताता हूँ आप लोगों को, देखिए पश्चिमी राजस्थान की प्रमुख बोलियां मारवाड़ी यानी कि मारवाड़ी की उपबोलियां हैं, मारवाड़ी की बोलियां हैं या मारवाड़ी की मारवाड़ी बोली है या मारवाड़ी की उपबोलियां हैं पश्चिमी राजस्थान में। मेवाड़ी, मेवाड़ी उदयपुर के आसपास बोली जाती है और इसकी बोली है दोस्त उपबोली कौन सी है? दावड़ी, याद रखना। वागड़ी डूंगरपुर और बांसवाड़ा में बोली जाती है, जिसे ग्रियर्सन ने क्या कहा था? भीली बोली कहा था, भीली बोली की संज्ञा दी थी वागड़ी को। शेखावाटी, शेखावाटी में मारवाड़ी की उपबोली बोली जाती है। सीकर, चूरू, झुंझुनू में प्रचलित है जो कि। गोडवाड़ी, जालोर, आहोर, पाली वगैरह में बोली जाती है। देवड़ावाड़ी, देवड़ावाड़ी की पूछे तो सिरोही में बोली जाती है, परंतु आपसे ये नहीं पूछा जाता। आपसे पूछा जाने वाला क्वेश्चन कौन सा है मैं बताता हूँ। ढूंढाड़ी की उपबोलियाँ कौन कौन सी है? तो जाड़, जाड़ साई है वगैरह, तो ठीक है ना, ये है। तोरावाटी सीकर झुंझुनू में आसपास बोली जाती है, पूछा जाता है। जगरोती करौली में बोली जाती है। राजावाटी जयपुर के पूर्वी भाग में। हाडोती कोटा बूंदी झालावाड़ में। कवि सूर्य मल्लन मिश्रण की जो रचनाएं हैं वह हाडोती में मिलेगी आपको, ये भी याद रखना, ठीक है। मेवाती भरतपुर अलवर में बोली जाती है, ठीक है ना, ये याद रखना, इंपॉर्टेंट है आपके लोग।
ठीक है, तो दोस्तों ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है, इतने सारे क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट है, जो जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने बता दिया। जो निमाड़ी, निमाड़ी पूछी जाती है दोस्तों किसकी उपबोली है, तो मालवी की उपबोली है निमाड़ी। और रागड़ी जो है, रागड़ी मालवी और मारवाड़ी का क्या है, मिश्रण है। रागड़ी मालवी और मारवाड़ी की क्या है, मिश्रण है, ये भी पूछा जाता है। खेराड़ी, ढूंढाड़ी, मेवाड़ी, हाड़ौती का सम्मिश्रण है खेराड़ी, पूछा जाए तो आप लोगों से। तो ये आपको जो मैंने बताया ये सारे याद करके जाना, क्वेश्चन यहाँ से ही आएगा और कहीं से नहीं आने वाला। राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या वाले निम्नलिखित तीन जिलों का सही क्रम, सही बढ़ता हुआ क्रम बताना है आपको। न्यूनतम जनसंख्या वाला, सबसे न्यूनतम, फिर उससे बढ़ता, फिर उससे बढ़ता, सबसे न्यूनतम बताओ पहले, ठीक है। क्या होगा इसका, तो हो जाएगा जैसलमेर, प्रतापगढ़ और सिरोही, न्यूनतम जनसंख्या वाला। तो ये हो जाएगा आपका न्यूनतम जनसंख्या जैसलमेर की छः पॉइंट उनहत्तर लाख है और आपके प्रतापगढ़ की है दोस्तों आठ पॉइंट सड़सठ लाख और आपके सिरोही की कितनी है, ये दस पॉइंट छत्तीस लाख। तो इस प्रकार बढ़ता हुआ जाएगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में मई और जून में सर्वाधिक धूल भरी आंधियां किस जिले में चलती है? तो धूल भरी आंधियां एवरेज सत्ताईस दिन कहाँ चलती है? गंगानगर में। सबसे कम चलती है दोस्तों झालावाड़ में, मात्र तीन दिन। झालावाड़ में चलती है मात्र तीन दिन। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलता हूँ नेक्स्ट प्रश्न, राजस्थान में निम्न से कौन सा एक बालू का स्तूप का प्रकार नहीं है? तो बालू का स्तूप पैराबोलिक है, बरखान है, सीप है, परंतु कौन सा नहीं है? तो यह थली नहीं है, थली कोई प्रकार का नहीं है राजस्थान में। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है ना। तो याद रखिए, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है कि तारा बालू का स्तूप कहाँ बनता है? तो तारा वाला आ सकता है, तो ये बनता है मोहनगढ़ जैसलमेर और सूरतगढ़ गंगानगर। याद रखना इसके बारे में थोड़ा, है ना, क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो राजस्थान दो, राजस्थान राज्य में कृषि गणना 2015-16 के अनुसार कुल पुरुष प्रचलित जोतों की संख्या, तो कुल पुरुष प्रचलित जोतों की संख्या कितनी है? इसका आंसर हो जाएगा अड़सठ पॉइंट छियासठ लाख, अड़सठ पॉइंट छियासठ लाख। अगला, राजस्थान सरकार के उद्योग विभाग का नया नाम बदलकर रख दिया है। राजस्थान सरकार के उद्योग विभाग का नया नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो रख दिया गया है उद्योग एवं वाणिज्य विभाग। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना सूक्ष्म सिंचाई के वित्त पोषण का पैटर्न केंद्र और राज्य के साथ संबंध में क्या है? इसका जवाब हो जाएगा चालीस साठ का। अगला है क्वेश्चन, 2001 की तुलना में 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के नगरीय क्षेत्रों में लिंगानुपात प्रति 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाओं का बढ़ा है? तो बढ़ा कितना है? 24 महिलाओं का। कितने का बढ़ा है? 24 का। 1822 ईस्वी में गठित मेरवाड़ा बटालियन का मुख्यालय है। तो मेरवाड़ा बटालियन का मुख्यालय कौन सा है? 1822 में जो गठित हुई थी उसका, तो इसका जवाब हो जाएगा ब्यावर। क्या होगा? ब्यावर। कमला और इलायची किस चित्रकला शैली की अग्रणी महिला चित्रकार थी? कमला और इलायची किसकी अग्रणी चित्रकार है? तो नाथ द्वारा की। अगला क्वेश्चन, मिर्जाई, दुतई और डंगला किसके प्रकार है? मिर्जाई, दुतई और डंगला किसके प्रकार है? चौबीसवें का सही जवाब होगा अंगरखी के।
अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस मुख्यमंत्री को डींग गोलीकांड के बाद इस्तीफा देना पड़ा और उन्होंने कब इस्तीफा दिया? बताइए। डींग जो गोलीकांड हुआ था उसके बाद इस्तीफा दिया और कब दिया वो बताना है। तो इसका जवाब होगा दोस्तों शिवचरण माथुर ने दिया था और कब दिया था? तेईस फरवरी उन्नीस सौ पिचासी को। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में किस वर्ष जिला ग्रामीण विकास अभिकरण डीआरडीए का विलय जिला परिषद में किया गया? 2003 में। क्या होगा? 2003 में। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आपके लिए क्वेश्चन है, कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए, कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। राज्यपाल यह घोषणा करेगा कि वह विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रखे, यह अनुच्छेद 200, तो बिल्कुल ये सही है। राष्ट्रपति राज्यपाल को यह निर्देश दे सकेगा कि वह विधेयक को सदन को लौटा दे, बिल्कुल एक और दो दोनों सही है। क्या हो जाएंगे? एक और दो दोनों सही है। सॉरी दोस्तों थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी, है ना, एक मिनट रुकिए अभी करता हूँ, है ना, ठीक है सही हो गया। अब राजस्थान सिविल सेवा अपील अधिकरण कहाँ स्थित है? बताइए, राजस्थान सिविल सेवा अपील अधिकरण कहाँ स्थित है? इसका जवाब दीजिएगा। जवाब हो जाएगा जयपुर में। कहाँ है? जयपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, राजस्थान राज्य महिला आयोग के संबंध में कौन से कथन सत्य हैं? राजस्थान राज्य महिला आयोग के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? आयोग का गठन, ये दोस्तों पहला वाला गलत है। आयोग का गठन 15 मई उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ, बिल्कुल सही है। ये गैर संवैधानिक व प्रसार, प्रा, पराश्रमिक प्रा, प्रास, परामर्शकारी निकाय है, बिल्कुल परामर्शकारी निकाय सही है। इसका कार्य महिला उत्पीड़न से संबंधित शिकायतें सुनना और उनकी जांच करना है। तो सेकंड, थर्ड और फोर्थ सही है। किस ऑप्शन में देखते हैं, तो सेकंड, थर्ड, फोर्थ इसमें है, बिल्कुल सही है यह। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में लोकायुक्त वार्षिक प्रतिवेदन किसको प्रस्तुत करता है? राजस्थान में जो लोकायुक्त है वो वार्षिक प्रतिवेदन किसको प्रस्तुत करता है? इसका जवाब हो जाएगा राज्यपाल को। किसको? राज्यपाल को। वर्ष 2020 तक राजस्थान में पंचायती राज संस्थानों के लिए कितनी बार चुनाव आयोजित किए गए हैं? 11 बार। क्या कितनी बार? 11 बार आयोजित किए गए हैं। अगला क्वेश्चन, अनुसूचित क्षेत्र विस्तार अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे का संबंध है। अनुसूचित क्षेत्र विस्तार अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे का संबंध है, तो ये संबंध है दोस्तों पंचायती राज सशक्तिकरण से। किससे? पंचायती राज सशक्तिकरण से। भारतीय संविधान, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में ग्राम सभा की परिभाषा है? भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में ग्राम सभा की परिभाषा है? तो किसमें ग्राम सभा की परिभाषा? अनुच्छेद दो सौ तिरालीस में। तो ये आज के चौंतीस प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न थे आपके सेकंड ग्रेड के लिए। जितने भी विद्यार्थी जो सेकंड ग्रेड के देख रहे हैं, जिनका एग्जाम 21 को, 22 को और 24 को है, उनके लिए मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट है राजस्थान जीके के लिए। राजस्थान जीके आपकी यहाँ से क्लियर हो जाएगी। जो भी विद्यार्थी राजस्थान जीके की तैयारी कर रहा है तो उसके लिए क्लास जो है रामबाण साबित होगी। धन्यवाद मित्रों, मैं मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए।